नमस्कार, free learn market में आपका स्वागत है। टाइटल और थंबनेल देख के आपने आइडिया लगा ही लिया होगा कि आज हम किस विषय के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलो चलते हैं आज के टॉपिक पर। तो आज हम एक बहुत ही बड़े टेक्निकल एनालिसिस्ट है, उनका बहुत ही महंगा और पेड ऑप्शन का कोर्स है, उनका कंटेंट शेयर करने वाला हूँ। तो ये वीडियो उनका पार्ट वन वीडियो है। ये वीडियो की शुरुआत में वो बहुत सारे डू और डोंट्स के बारे में बताते हैं, जो कि सब बकवास है। यहाँ हम सिर्फ स्ट्रेटजी क्या है और उनके मुताबिक टारगेट, स्टॉप लॉस और एग्जिट पॉइंट क्या रहेगा वो सीखेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। तो आज हम जो स्ट्रेटजी देखेंगे वो एक्सपायरी डे स्पेशल स्ट्रेटजी है, मीन्स कि इनका यूज हम एक्सपायरी डे पर ही करेंगे। लेकिन मैंने जो बैक टेस्ट करके पाया कि यहाँ हम ये स्ट्रेटजी को कोई भी दिन और ये स्ट्रेटजी को इंडेक्स और स्टॉक सब के अंदर आप यूज में ले सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग में वो कुछ रूल्स बताते हैं, तो उनको पहले डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों रूल नंबर वन यहाँ पे ये रहता है कि यहाँ पे उनका कहना ये रहता है दोस्तों कि जब हम trading करते हैं जनरली तब हम कोई भी इंडेक्स को या स्टॉक का जो स्पॉट प्राइस है जनरली उनका ही चार्ट देख के हम फ्यूचर या ऑप्शन में ट्रेड लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों उनका कहना यह रहता है कि हम स्टॉक इंडेक्स की जो स्पॉट वैल्यू है उनके बदले यहाँ पे हम वो स्पॉट वैल्यू का जो ऑप्शन है कॉल या पुट, उनकी जो प्राइस है उनका चार्ट डायरेक्ट देखेंगे दोस्तों। तो ये यहाँ पे एक यूनिक कॉन्सेप्ट रहने वाला है। और रूल नंबर दो दोस्तों ये है कि यहाँ पे जो हम चार्ट यूज़ करेंगे वो कैंडल स्टिक चार्ट रहेगा और इनको हम 15 मिनट टाइम फ्रेम पे यूज़ करने वाले हैं। और यहाँ पे जो हम टेक्निकल इंडिकेटर यूज़ करने वाले हैं वो आरएसआई रहेगा। तो ये सेटअप के अकॉर्डिंग हमें कौन से ब्रेकआउट पे ट्रेड लेना है वो देखते हैं। तो यहाँ जब आरएसआई है वो 60 के ऊपर आता है तब 15 मिनट के टाइम फ्रेम में जो कैंडल बनेगी वो हमारी अलर्ट कैंडल रहेगी दोस्तों। तो ये अलर्ट कैंडल का जो हाई पॉइंट है उनके ऊपर नेक्स्ट कैंडल जब क्लोजिंग दे तो ये पॉइंट पे हम एंट्री लेंगे। और एंट्री लेने के बाद अगर अलर्ट कैंडल के नीचे प्राइस आता है तो उनको हम as a stop loss use करने वाले हैं दोस्तों। तो प्रैक्टिकल वे में भी वो बहुत सारे एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कि यहाँ एक बैंक निफ्टी का पीई का ये चार्ट है। तो यहाँ पे आप देखो तो आरएसआई ने 60 को ब्रेकआउट ये वाले कैंडल पे किया हुआ है। तो ये कैंडल के ऊपर अगर हम यहाँ पे एंट्री लेते हैं तो हमारा स्टॉप लॉस जो है वो हमारी अलर्ट कैंडल का लो बन जाता है। तो यहाँ पे अब हमने एंट्री तो ले ली, लेकिन यहाँ पे ये स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग दोस्तों हम एग्जिट कब करेंगे वो इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो एग्जिट करने के टाइम उनका कहना ये रहता है दोस्तों कि हमारी एंट्री के बाद अगर कोई बड़ी कैंडल बने तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यह भी छोटी कैंडल है, यह भी छोटी कैंडल है, यह भी छोटी कैंडल है। तो यहाँ पे ये कैंडल बड़ी है, तो अगर प्राइस इनके नीचे चला जाएगा दोस्तों तो यहाँ पे हम अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। मीन्स कि अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे लेके हम निकल सकते हैं, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लेके निकल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे प्राइस जो है ऊपर चला गया। फाइनली ये एक बड़ा कैंडल बना, लेकिन इनके नीचे भी प्राइस नहीं गया। उनके बाद ये सब कैंडल छोटी है, ये एक कैंडल बना बड़ा, इनके नीचे भी प्राइस नहीं गया। तो यहाँ पे हमारा ट्रेड अभी भी एक्टिव है, क्योंकि कोई भी बड़ी कैंडल के नीचे प्राइस नहीं जा रहा है। तो जब तक बड़ी कैंडल के नीचे प्राइस नहीं जाता है तब तक हम होल्ड करेंगे, या तो हमें पक्का कंफर्मेशन है कि ये आज मार्केट में वॉलेटिलिटी ज़्यादा है पॉजिटिव साइड की ओर, तो या नेगेटिव साइड के ऊपर हमें कंफर्मेशन है, तो हम हमारे रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से आप जितने परसेंटेज में खुश हो उस हिसाब से आप एग्जिट ले सकते हो, ऐसा उनका कहना रहता है। लेकिन कई लोगों के मन में दोस्तों सवाल आएगा कि हम जो स्पॉट वैल्यू है वो इंडेक्स हो या स्टॉक हो, उनका तो चार्ट जनरली देख सकते हैं, लेकिन कॉल या पुट जो एट द मनी है या कोई भी कॉल पुट का चार्ट हम आ, कैसे देखें, तो वो भी मैं दोस्तों आज आपको दिखाऊंगा कि कोई भी कॉल या पुट जो ऑप्शन है उसका चार्ट भी आप देख सकते हो। वो चार्ट लोड करने के लिए आपको trading व्यू की साइट पे आना होगा, क्योंकि मैं जो दोस्तों यूज़ करता हूँ वो trading व्यू ही यूज़ करता हूँ। तो trading व्यू की साइट पे जैसे ही आप आओगे तो यहाँ जो सर्च आइकन है वो सर्च आइकन के अंदर आप जाओगे तो यहाँ पे एक आपको पैनल दिखेगी जहाँ पे ऑल, स्टॉक्स, फंड ये सब लिखा हुआ है। यहाँ पे हमें ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है और उसके बाद आप जो भी स्टॉक या जो भी इंडेक्स का ऑप्शन सर्च करना चाहते हो उसका नाम लिखना है। जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए निफ्टी का दिखा देता हूँ और निफ्टी का अभी चौबीस आठ सौ जो है वो हमारा स्पॉट प्राइस है, तो चौबीस आठ सौ जैसे ही आप निफ्टी चौबीस आठ सौ डालोगे तो यहाँ पे दोनों आ जाएगा, कॉल और पुट। आप आ, अपने हिसाब से कॉल या पुट दोनों का चार्ट देख सकते हो, जो कि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखा है। तो अब देखते हैं दोस्तों कि हमारी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग यहाँ पे एंट्री कब बनती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आरएसआई ने ये जो कैंडल है दोस्तों ये वाले, यहाँ पे आरएसआई 60 को ब्रेकआउट दिया है। तो ये वाली जो कैंडल है दोस्तों वो हमारी अलर्ट कैंडल हो जाएगी और नेक्स्ट कैंडल ने भी उनके ऊपर क्लोजिंग दी, मीन्स कि हाँ यहाँ पे हमारी एंट्री हो जाएगी और अलर्ट कैंडल का लो पॉइंट जो रहेगा वो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि फाइनली हमारी <clears throat> हमारी एंट्री के बाद स्टॉप लॉस तो हिट नहीं हुआ, लेकिन कहीं ना कहीं बड़ा कैंडल भी नहीं बना है। तो फाइनली ये पॉइंट है जहाँ पे बड़ा बड़ा कैंडल बना है, लेकिन उसके बाद भी जो प्राइस है वो उसके नीचे नहीं गया। तो अल्टीमेटली आप दोस्तों देख सकते हो कि ये कैंडल भी एक बड़ा बना, लेकिन उनके नीचे भी प्राइस नहीं गया। ये कैंडल एक बड़ा बना और उसके बाद प्राइस जो है वो ये कैंडल ने उनके नीचे क्लोजिंग दे दी। तो यहाँ पे अगर हम देखें दोस्तों तो हमारी एंट्री जो वो कहीं ना कहीं यहाँ पे रही थी और आ, हमारा जो एग्जिट पॉइंट है वो यहाँ रहा होगा दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि 80% का रिटर्न है दोस्तों, सिंगल शॉट में 80%। अगर हमारा स्टॉप लॉस डाउन की तरफ जाता तो वो मिनिमम फाइव टू टेन परसेंट रहता। तो यहाँ पे इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग अगर हम ट्रेड लेंगे दोस्तों तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे one gem two, one gem three, one gem five, यहाँ बहुत अच्छा ये स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग रिटर्न मिल सकता है। आ, उनका कहना ऐसा रहता है। तो अगर दोस्तों यहाँ पर हम पुट जो है उसका भी एग्जांपल ले तो उसमें भी आ, हमारा जो रूल्स है वो दोस्तों सेम ही रहने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो कैंडल है यहाँ पे आरएसआई जो है वो सिक्सटी को ब्रेकआउट हुआ है। तो ये दोस्तों फिफ्टीन मिनट का चार्ट है। और ये जो कैंडल है उन्होंने कहीं ना कहीं उनका जो हाइट पॉइंट है उसके ऊपर क्लोजिंग भी दी, तो वहाँ पे हम एंट्री लेंगे और उसके बाद हमारा स्टॉप लॉस जो है वो ये कैंडल का लो बन जाएगा, जो कि हमारी एंट्री के बाद स्टॉप लॉस पे प्राइस आया नहीं है। तो मतलब हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट नहीं हुआ है दोस्तों। तो उसके बाद फाइनली बड़ा कैंडल की बात करें तो बड़ी कैंडल ये बनी है, तो उसके नीचे भी प्राइस नहीं गया। तो फाइनली दोस्तों बड़ी कैंडल जो है वो ये बनी है और उसके बाद प्राइस ये जो कैंडल है वहाँ पे उसके नीचे क्लोजिंग दी है। तो यहाँ पे भी अगर हम एग्जिट कर लेते दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमें कितना अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता था। अगर हमने यहाँ पे भी एंट्री ली होती और हम दोस्तों यहाँ पे भी एग्जिट कर जाते हैं तो भी यहाँ पे आप देख सकते हो कि 150% का गेन। तो ये गेन इतना क्यों मिलता है? क्योंकि दोस्तों हम जो है वो स्पॉट प्राइस को फॉलो करते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर हम कॉल या पुट की जो एलटीपी है उनके चार्ट और उनको फॉलो करेंगे तो यहाँ पे फ़ायदा दोस्तों ये मिलेगा कि जो कॉल या पुट ऑप्शन होती है वो बढ़ती और कम, सिर्फ स्पॉट प्राइस बढ़ती या कम बढ़ती है या कम होती है उसकी वजह से नहीं होता। यहाँ पे अल्फा, थीटा, गामा, वीक्स, वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से जो कॉल या पुट की जो प्राइसेस है वो अप या डाउन होती है। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हो कि स्पॉट प्राइस के अंदर कुछ एक्शन नहीं होने के बाद भी उसकी जो कॉल या पुट का प्रीमियम है वो बढ़ता है। तो इस चीज़ का फ़ायदा ये स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग हमें मिल सकता है दोस्तों। तो इस हिसाब से हम अगर हम ट्रेड करेंगे तो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस है वो बहुत कम रहने वाला है और जब टारगेट हमारा हिट आएगा तो वो बहुत ज़्यादा होने वाला है दोस्तों। और ये रिटर्न सिर्फ वन डे के अंदर ही मिल सकता है, या तो रिटर्न मिलेगा या तो हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा दोस्तों। तो ये स्ट्रेटजी का मेन कॉन्सेप्ट ये है। तो अगर हम रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की ही बात करते हैं दोस्तों तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में भी आप देख सकते हो कि ये एक कैंडल है ये वाले जो कैंडल में ने आरएसआई को सिक्सटी के ऊपर गया है तो ये हमारी अलर्ट कैंडल हो जाएगी। और उसके बाद देखो तो ये कैंडल ने यहाँ पे क्लोजिंग नहीं दी तो यहाँ पे हम एंट्री नहीं लेंगे। ये कैंडल जो है उसने वो कैंडल की जो प्राइस है उसके ऊपर क्लोजिंग दी तो वहाँ पे हम एंट्री लेंगे और हमारा स्टॉप लॉस है वो ये अलर्ट कैंडल का लो पॉइंट को रखेंगे। तो यहाँ पे हमारी एंट्री के बाद आप देख सकते हो कि स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है और प्राइस ऊपर गया है। और प्राइस को आप देख सकते हो ये, ये वाली बड़ी कैंडल है उसके नीचे यहाँ पे प्राइस गया है। तो अगर आप यहाँ पे भी एग्जिट हो जाते तो आप नो प्रॉफिट नो लॉस में रहते। और अगर आपको पता है कि यहाँ से ऊपर जाने वाले ही तो आप थोड़ा वेट करते तो यहाँ तक भी प्राइस जा सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें पहले थोड़ा बहुत एनालिसिस करना है कोई भी स्टॉक या इंडेक्स का कि आज जो मूवमेंट है वो इस स्टॉक या इंडेक्स में पॉजिटिव रहने वाले हैं या नेगेटिव रहने वाले हैं। उसके बाद उसके चार्ट को देखना है और हमारे जो टेक्निकल सेटअप है उसके अकॉर्डिंग हमें सिग्नल मिलता है तो हम एक प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन बनाएंगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग मिलता है, ऐसा उनका भी कहना है। और मैंने भी बैक टेस्ट करके जो पाया वो ये स्ट्रेटजी बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट वाली है, तो ये सही से काम करती है। तो ये स्ट्रेटजी उनका वीडियो तो बहुत लंबा है क्योंकि वो बहुत सारे एग्जांपल्स देते हैं, लेकिन हमारा जो मेन कॉन्सेप्ट है वो यही है। तो यहाँ ज़्यादा एग्जांपल देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप वीडियो को दोबारा देखिए कि मेन रूल्स क्या है। उसके बाद जो हम स्पॉट प्राइस के बदले कॉल या पुट का जो एल टी पी है लास्ट ट्रेडर प्राइस उसका चार्ट देखेंगे और उसके अंदर ही हम पोजीशन बनाएंगे। तो दोस्तों यह था Options Mastery Program जो है पेड कोर्स, उनका पार्ट वन वीडियो। तो ये बहुत बड़ा कोर्स है और लंबा कोर्स है, तो उनका पार्ट टू वीडियो भी मैं जल्दी लाने वाला हूँ। तो तब तक के लिए bye bye, happy investing, happy trading.